आयर्वेद विश्व दी सब्तों पुराणी इलाज प्रणाली है। आयर्वेद दायरा बहुत ही विशाल है। पर ऐस दे दायरे दी विशालता नू समझन ते दुनिया तक पहुचान ले, बहुत ही कट लोग जतंशीलने। जो जतंशीलने, उना विशों भी हर कोई इस दी गहराई तक नहीं पहुच पाया। आयर्वेद दी असल गहराई समझन वाले विशों इकने डॉक्टर नवदीव शर्मा। जिनानों तुसी अकसर जास्टी वी दे, डिफ्रेंट डिफ्रेंट प्रोग्राम्स दे विच, डिफ्रेंट डिफ्रेंट ट्रीटमेंट्स बारे गाल कार दे वेखते हो। डॉक्टर नवदीव शर्मा ने अपनी लगन ते मेंत देनाल आयर्वेद दी कहराईनों समझया ही नहीं, बलकी एनू दुनिया दे कोने कोने तक पहुंचान लेई ओ जतन शीलवी ने, ते उदले अन्थक मेंत भी कर रहे ने। डॉक्टर नवदीव शर्मा दी अईर्वेद नू लेके नौलेज वेके, जस पंजाबी दी इंडिया टीम ने सोचया कि क्यों न उना दे सेंटर विजिट किता जाए। ते जेडा सब्तों नेडे सेंटर पैंदा सीगा, ओ सीगा सेक्टर 91 इंडास्टियल एरिया मोहाली। अचसर सानू लगदा है कि अईर्वेद दा मतलब न देसी नुसके जड़ी बूट यां जा स्लो ट्रीटमेंट है। पर डॉक्टर नवदीब शर्मा दे क्लिनिक नुँ विजिट करके इस सारे वहम टुट जान देने, क्योंकि एथे प्यानक तो प्यानक बिमारी दा इलाज भी आईर्वेद रहीं किता जान्दा है। जास्ट टीवी दी टीम ने डॉक्टर नवदीब शर्मा दी क्लिनिक दी विजिट दौरान की की जान्या आव थोनु विखान देया। ए अराध्या है। अराध्या दे पेरेंट्स ओदे ट्रीटमेंट ले। वेस्ट बेंगौल तो डॉक्टर नवदीब शर्मा कोल आईने। जितनी थेरपीस अभी हमने की हैं वैसे अराध्या की अराध्या ने कॉपरेट पुरा किया थेरपीस के अदा। तो हम अभी जो आपसे सिखाएंगे भी धारा आप घर पे कभी नी करपा होगे। शिरोबस्ती जब आप एक बार सीख लोगे ना तो आप घर पे भी करपा होगे। इट्स इजी। तो एक बार डॉक्टर अंकिता सिखा देती हैं नस से अभी। मैं चाहूँगा ये कि एक दिन जोड़ करके इसकी शिरोबस्ती आप घर पे किया तो आपको लेकर के बेजे। अराध्या दे ट्रीटमेंट दा एक हिस्सा है पंच कर्मा। डॉक्टर नबदीब शर्मादेप पंच कर्मा ट्रीटमेंट्स और पंच कर्मा ट्रीटमेंट्स तो किवें डिफरेंट ने आउवेक देया। यह एक्सराइजाज आपको गाइड की जा एक कोछीजे आप तो आपको पये सिखाएंगे घर के लिए तो वह चिजेंआे आपको सुआ हैंगे तो वह चीजे आपने ज़रूर करनी है जा कर के अब अब आएरवेद में हमने यह जब कभी भी अपना पंच कर्मा करते हैं। है कि आयर वीद में जब हम पंच कर्मा कर देते हैं उसके साथ जब हम फजयो और ऐसी इधर पैसी जाएड कर तेज तो काफी पेशेंट्स में इंप्रूमेंट देखने को मिलती है खास दुर पे सेर्बल पैल सी में क्योंकि श्र्वाल पैल सी में या तो progressed पंच कर्मा आईरवेदा ट्रीटमेंट दा एक बहुती एहम हिसा है पर युजवली उनों सिर्फ मसाज तक ही सिमित मन लेया जान्दा है डॉक्टर नवदीप शर्मा दे पंच कर्मा सेंटर्च आई पेशेंट्स नू मिलन तो बाद एक काफी हाद तक क्लियर हुया कि पंच कर्मा सीरियस डिजीजेज नू क्या और करन विच बहुत ही सार्थक है And in those two doshas, through a nadi prediction, we can always see that which doshas is aggravated and accordingly we can plan a therapy or a treatment for a patient. So here, in this case, it is nirampith that is aggravated. That means we require jalokavidhi for him by the earliest. So jalokav charan will also be able to do them. Jalokas are you with? I want you to show jalokas too, tell me a little bit. So Dr. Ankita will tell us how to do jalokas. A Dr. Navdeep Sharmada, Panjkarma Department है. Asi onanalwi kal giti. Jaisi Dr. Navdeep Sharmada Ji, world-renowned Ayurvedic healer है, उनके अंडर, हम काफी time से, मैं और मेरी टीम, सर की guidance के अंडर ही, बहुत सारे patients को हम लोग आराम पहुचाते आए हैं, उनको positive result देते आए हैं. मैं पिछले एक साल से यहां पे काम कर रहा हूँ, और मैंने देखा कैसे critical patients उनके guidelines में ठीक हुए हैं. साथ श्रीकाल, मेरा नाम रिंपी है, मैं पिछले 10 साल तो डॉक्टर नवदीप शिर्मा जी देनाल जोडी हैं, यहां पे एक आफी chronic disease आते हैं, जो कि हमने उनको recovery होते हुए देखा है, अच्छा लगता है जब हम patient के साथ ऐसे हम उनको recovery देते हैं, तो हमें भी better feel होता है कि कोई patient आया और वो हम आरे यहां से खुश हो के जा रहा है, थोड़ा सा मैं आपको पंच कर्मा के साथ भी इंटर्डिउस करवाना चाहूंगी, जिसमें कि हम कहते हैं कि हमारी जो body है, वो world या universe की जो है, एक miniature form है, और ये miniature form होने की वजह से, हम जो भी पंच कर्मा में, आयर तुसी सोच रहे होगे कि डॉक्टर नवदीब शर्मा कोल किसी भी treatment लेई आऊंगे ता फिर रहूंगे किते, उस तो बाद खानपीन दीवी टेंशन होएगी, किते रहांगे, किते जावांगे, किस तरा जावांगे, ए सारी टेंशन आप जिन्नू लैंड दी लोड नहीं बिकाज ए सारे अरेंश्मेंट्स, डॉक्टर नवदीब शर्मा दी टीम उना दी निग्रानी हेट कार दी है जड़े पेशन्ट दे श्टे वास्ते शी रूम्स बनाएया और पूरे वास्तू नों त्यान दे वेच रहके बनाए गया इदे नाल सांनू ए बेनिवेट हों दाया कि एतरे शॉनल लैट पूरे अवेलेबल हुँँदिया जदना पॉजिटिव अनरजी रूम दे वेच रहिं दीया ते पेशननू हील हों दे वेच बहुँद बेच बेनिवेच बेनिवेट मेलदा जदना कि तुसी देख सागते ह अप करने तो इदिव पीज वेच और मेरो सुन्ट तुसी ना करो, विकॉस त्वेंटीफॉर सेवन उन्हादी टीम अवालीबल है आप जीनू असिस्ट ते गाइड करन ले. मेरा नाम संदीब सिंग है और मैं रिष्ट पुष कंपणी देवेच नेटवर्क अड्मिस्टेटर है मेरा काम है कि मैं इस कंपणी देवेच इंटरनेट सर्विसिज, कॉलिंग सर्विसिज इनना सारे आंदा त्यान रखना होंदा है और मेरा एक कोशिश उन दिया कि मैं एक मिनट ली भी किसे भी टाइब दी कोई सर्विसिज नो बंध हों तो रोकना होंदा साड़ी पूरी टीम दिये हमेशा कोशिश लगी रहें दिया कि असी किसे भी लोडबंध, किसे भी पेशेंट नो एक मिनट भी कोई तंगी ना होवे और ओना चोवी कंटे बिना किसे रुकावट दे सर्विसिज मिल दिया रहे एथे मेंशन कारना भी जरूरी है कि तुसी अपने कमफोर्टिबल टाइम दे एकोडिंग एना दे टीम नो 24-7 कॉंटक्ट कार सकते हो हेट दिते नम्बरां दे एना ही नहीं एना दे दॉक्तर्स भी थवाड़ी हेल्प लई हमेशा अवेलिबल रहन देने एथे एक गल होर मैं जरूरी मैंशन कारना चावांगी कि एथे सिर्फ ते सिर्फ ट्रीटमेंट नहीं हुंदा आप जी दे लई योगा अते मोटिवेशनल क्लासिज दावी अरेंजमेंट है खुद में खुद जो इदर उदासी में नहीं के विदू में भूरा है जब पास्टिप के साथ जुड़ जाएगा उस लाइटर्स नमट के साथ जुड़ जाएगा इसके साले समस्य ठीक हो जाएगी और ये बड़ी मस्ती में काम करेगा इन्हें मिस्टर ओम प्रकाश शर्मा डॉक्टर नवदीब शर्मादेव फादर साथ क्यों हमारी जो डिमांट हैं जो हमारी रिखेस्ट हैं जो हमारी प्रेयर हैं पूरी कुणियों दे इसके वाले महारम है बुड़ा क्याम हो गया क्योंकि हमारी उनको सौट करने की अप्रोच सही नहीं हो Mr. Nadjeeb is an obedient he is very helping he have very responsible faithful and very close relations with the patients in the beginning while he qualified his PMT and he was not able to औह से उन्हाँ में झाली योज मे जोग उन्हाँ प्रवजा, घर अजाँ नियुः उन्हाँ ए्यक्टिस, अजाम है जाँ विछ में प्रवगितव और एनदूम सिसी कुईभाई उन्हाँ एक्याँ प्रवार भॉजा जाँ प्रवगिताचाली। विजर्द दोरान असी वेख्या की डॉक्टर नवदीप शर्मा जी दे मदर भी सेंट दे विच इंपोर्टन रिस्पॉंसिबिल्टी निबा रेनी ती उना दा साथ दे रेनी ऐसे हैं मैं बेंकिंग सेक्टर में थी तो जैसे मुझे लगा की मेरे बेटे का काउं जो है डॉक्टी लाइन जो है कापी प्लॉरिश ओरी है तो मैंने अपनी बेंकिंग जो अपसे बेली तो मुझे लगा कि ये बहुत अच्छा थेक्टर है और इसमें सेवा का भी चीज जा जा ती है जैसे वह बच्चों मैं भीम ठीक हो जाते हैं मुझे लगा कि मुझे बैंक की जोग छोड़के इस तरफ ही आना चाहिए इसलिए मैं उसके साथ ही ये सब कुछ अकॉंस दिपार्टमेंट को मैनेज करने लगा सेंटर दी विजर्द औरान असे एवेग के काफी इंप्रेस हुए कि ओ थे उना दी स्पेशलिस्ट डॉक्टर अदी ट्रेंड स्टाफ हर मिनट पेशेंट्स दी हेल्प लई मौझूद ने चंडिगा सेंटर में हम पेशेंट्स को मेडिसन्स के साथ साथ कुछ स्पेशल थेरपिस्ट रहती हैं पंच कर्मा थेरपिस्ट जिसको आयरवेद में संशोधन चिकित्सा जो है वो बोला जाता उसके थू भी हम पेशेंट्स को एडमिट करके प्रॉपर उनकी के थूपर और proper examinations के थ्रू जो है उनको treat करता है तो यहाँ पे मुझे जो है वो बहुत ही अच्छा लगता है सर के साथ work करना और daily basis पे उनसे कुछ ना कुछ इस तरह के chronic patients में कुछ ना कुछ सीखना उनसे treatment से related, diagnose से related और जब recovery मिलती है patients को तो उनका जो है हम case studies and all सारा कुछ जो है वो proper discuss करते हैं सर के साथ तो यह आपने देखा पूरा हमने आपको दिखाया कि आयरुवेदा center जो होते हैं वो सिर्फ नुसकों तक ही सिमित नहीं होते जब भी हम अक्सर आयरुवेदा की बात करते हैं तो अक्सर लोग यह समझ लेते हैं कि नहीं नहीं treatment तो बहुत लेट होता है या फिर क्या होता है उस treatment में छोटी मोटी बेमारिया, खांसी जुकाम, पेट दर्द, कुछ ऐसी बेमारिया हद से हद थोड़ा बहुत माइग्रेन, कुछ ऐसी बेमारिया अक्सर यह myth है लोगों में लेकिन यह myth है, तभी आज मुझे लगा कि हमें Dr. Navdeep Sharma के यहां जरूर आना चाहिए वो अक्सर कहा करते थे, जो आयरविदा है वो बहुत बड़ी बात है यानि कि critical से critical जो बेमारी है वो भी उससे दूर होती है थोड़ा सा trust करना लोगों को यह बात मुश्किल लगता है लेकिन आज के बाद यह trust करना आसान लगेगा क्योंकि हमने आपको दिखाया कि किस तरह से critical से critical patience भी यहां आ करके ठीक होते हैं और चहरे पर मुस्कान ले करके जाते हैं और जब हम आयरवेदा की बात करते हैं तो सिर्फ नुस्खों तक नहीं होती बात बात होती है इतने बड़े सारे सेटप की और इस सेटप को अगर हम यह कहें कि सिर्फ यही सेटप नहीं आल ओवर दे वर्ट थर्टी टू सेटप है और टू थाउजन वर्चुल सेटप है डॉक्टर नवदीब शर्मा के जिनने रिष्ट पुष्ट आयरवेदा के नाम से जाना जाता है सबसे पहले तो थांक यू कि आपने हमारे लिए टाइम में काला सबसे पहले तो शुक्र है इस पार थांक्स तू यू जी जस पंजाबी और जस हिंदी के सभी विवर्ट को हमारे तरफ से सास्रियाकाल जी नमशकार जी और हम रिली थांक्फूल हैं आज जस पंजाबी की कि वो लोग आज हमारे साथ हैं और आईरवेद की ट्रू पिक्चर आज आईरवेद ग्लोबल आईरवेदा हो चुका है हमारे भारत की विरासत है और आज पुरी दुनिया में निरोगता फिला रहा है खास तोर पे कोविड आने के बाद से आईरवेद ने एक नया ही मुका काम हासिल किया है लोगों को वाइरल इंफेक्शन से बचाने का और आज जास पंजाबी की टीम हमारे बीच है हमारे साथ है तो हमें लगता है एक होसला अवजाही है आईरवेद की और आईरवेद की ट्रू पिक्चर पुरी दुनिया तक पहुंचाने की आईरवेदा से य जो मित है कि हर ट्रीक्मेंट नहीं हो सकता तो आपका इतने सालों का एक्सपिरियंस क्या कहता है कि कौन कौन से पेशन्स किस तरह के पेशन्स आपके यहां से ठीक होते हैं देखे सीमर जी ऐसा है कि जब हम बात कर रहे हैं आईरवेद से इलाज की तो अक्सर आपने बिल्क आईरवेदी की इलाज करवाया जाए तो गंभीर से गंभीर रोग में भी वो ऐलोपतिक इलाज से भी शीगरता पूरुवक लाब कर सकता है लेकिन दृरूरत है चिकित्सक के योगी होने की आईरवेद ही कहता है कि एगर चतुषपाद आईरवेद में चतुषपाद कहा ज़ी चार factors जो नि रोगता दायक है अगर 4 factors गुनवान है तो व्यक्ति बहुत quickly ठीक होता है गंबीर से गंबीर रोग की बात भी अगर हम करें तो और यह 4 factors कौन से है सबसे पहला है वैद्य अर्थ nenhum अर्थात दा न येर्वधिक हो कहीं भी compromise ना किया गया हो उनको develop करने में थर्ड आ जाता है patient रोगी जो रोगी है वो डॉक्टर की बात मानने वाला हो उसकी आयरवेद में और अपने डॉक्टर में पूर्ण आस्था हो एक faith के साथ वो इलाज शुरू करे और चोथा आ है परिचारक अर्थात रोगी के attendant वो motivate करने वाले हो रोगी को और उसके इलाज में और परहेजों का पालन करने में वो उसकी help करें यह चारों factors जब जुड़ जाते हैं सिमर जी तो आयरवेद में शमन और शोधन शोधन बहुत बड़ी चीज है जो पूरी दुनिया में कुछ चनिंदा आयरवेदिक centers करते हैं जिन में से हम लोग भी शामिल हैं अगर यह दोनों शमन और शोधन किया जाएं तो kidney disease, hepatitis, Parkinsonism, Alzheimer's, arthritis कई गंभी रोगों में आयरवेद बहुत अच्छा काम करता है तो क्या एक age factor के बाद आयर में आयरवेदा का जो treatment है वो थोड़ा less impact वाला रहता है like जो elderly लोग होते हैं उनमें आयरवेदा का जो treatment है वो less impact वाला है मैं तो सिमर जी यहाँ पर यह कहूँगा कि it's vice versa जो मेरा experience कहता है आयरवेद जैसे जैसे उमर बढ़ती जाती है आयरवेद pathy of choice बनता चला जाता है एक young person अगर आज चार pain killers खा भी लेगा न तो इतनी problem नहीं आएगी उसको side effects भी सह जाएगा लेकिन एक 70 years 75 years का person जब pain killer खाएगा बहुत problem आएगी उसको यही कारण है कि geratrix रसाइन चिकित्सा एक aging के साथ होने वाले रोगों की चिकित्सा जरा के साथ व्यादियां जो आती है आयू के साथ रोग जो होते हैं जैसे Parkinson's, Alzheimer's, Depression, Arthritis यह ऐसे रोग हैं जो उम्र के तकाजे जैसे जैसे उम्र बढ़ती चली जाती है यह रोग भी आते चले जाते हैं खास तोर पे इन रोगों में तो आयरवेद से बढ़कर कुछ है ही नहीं तो मैं तो यह कोँगा कि उल्टा है जी, जैसे जैसे एज बढ़ती है, आयरवेद पैथी of choice और बहुत इफेक्टिव होता चला जाता है डॉक्टर मॉनिका, मैं आप से पूशन चाहते हूं, फीमेल के जो प्रॉब्लम्स होते हैं, इन सब चीजों में, जो यंग एज के जो फीमेल के प्रॉब्लम होते हैं, उसमें आयरवेदा का इंपाक्ट कितना होता है अगर मैं बात करती हूं तो उसमें कई बार एल्डरली एज यहां कहलो, आप 40 को गर हम क्रॉस कर जाते हैं, तो आयरवेदा के जो हर्ब्लम्स देते हैं हम, यह शोधन चिकित्सा जो कि मैं करवाती हूं, उनमें रिजल्ट्स अच्छे ही मिलते हैं, जैसे यंग एज के कि नहीं कहीं फीमेल का AMH लेवल तो नहीं काम हो गया, कहीं ऐसा तो नहीं है, कोई वो मैनोपॉस को अप्रोच कर रही है, उनकी बाडी में जो है, हॉमोन का इतना डिप्रिशन हो गया है, कि वो पॉसिबल ही नहीं है, तो यह सारे फैक्टर्स पहले देखने पड़ते हैं, जो कि मैंने पिछले 21 सालों से टिपिकल आयुवधिक मेडिकेशन ही सारी जो है, वो अपनी गाइनिकोल फीमेल में दिये हैं, और मैं को इस चीज की बड़ी खुशी मिलती है, कि मैंने बहुत अच्छे रिजल्स भी देखे हैं, डक्टर नवदी, मैं एक चीज पूछना च जो मैंने अपने स्टार्टिंग उसमें भी कहा, कि हम ऐसा क्यों लोग मानते हैं, कि नुस्खे हैं, नुस्खों का कितना रूल है, जी, देखे नुस्खे जब हम कहते हैं, तो reality है कि आयरवेद अपसे कुछ साल पीछे गरम चले जाएं, जब आयरवेद का हरास हुआ, तो इतनी लेवल तक हरास होगा कि केवल दादियां, नानियां और कुछ लोगों ने हमारी आयरवेदिक हैरिटेज को संजो करके रखा, संभाल करके रखा, देखे आज एलोपेथी का बहुत प्रचलन रहा है, पिछले 3-4 डेकेट के गरम बात करें, और अगर किसी को हलका सा भ पास जाते थे तो क्रोसिन खा लेते थे, ठीक इसी परकार से आयरवेद लोगों की इतनी जुबान पर चड़ा हुआ था, कि हमारी दादियों, नानियों को सब कुछ पता था आयरवेद का, पेट दर दो रही है, अजवाइन का लो, हिंग पेट के उपर मल लो, बहुत सी ऐ आई हैं, आपने कवर किया है, और दुनिया तक आप पहुंचा रहे हैं, कि आज का आयरवेद कैसा है, तो ये बहुत बड़ी पहले जी आपकी तरफ से, और अगर मीडिया ऐसे अच्छे स्टेप्स लेता रहेगा, तो बहुत जल सारी दुनिया जान जाएगी, कि आईरवेद केवल नुसकों तक सीमित नहीं है, हर प्रकार के रोग का इलाज आईरवेद में संभव है, ड़क साब मुझे ये समझना थे, जैसे पहले हम अगर पंच कर्मा की बात करते थे, तो यूजिली पंच कर्मा को लोग मसाज के रूप में ले लेते थे, पंच कर्मा एक फैशन या लाइस्टाइल के रूप में ही ले लेते थे, जो बड़े-बड़े, मतलब कई बार ऐसे सेंटर होते हैं, जो सिर्फ ट्रीक्मेंट के लिए नहीं होते हैं, पंच कर्मा के लिए होते हैं, तो जो आपकी हैं पंच कर्मा होता है, जो हमने बहुत हुज चीजे देखी हैं आपर, वो जो खाली सिंपल मसाज बगएरा के लिए पंच कर्मा कह सकते हैं, एक्चली वो पंच कर्मा नहीं होता है, तो वो कैसे डिफरेंट हैं, देखे सिमर जी, बिल्कुल आपने सही चीज कही कि जो मसाज बगएरा या रिलाक्सिशन बगएरा के लिए सेंटी परसेंट सेंटर्स में, क्योंकि जो प्रधान कर्मा है, जो एक्चुल पंच कर्मा है, जो थोड़ा टाफ है, वो नहीं किया जाता है, तो लोगों को केवल पूर्व कर्मा करकर ही भेह दिया जाता है, और आयरविद की खुबसूरती देखिए, उस पूर्व कर्मा स इने से ळासे भी लोगों को लाब मिल जाता है तो लोग इन सेंटर से भी सेटिसफाइड रहते हैं लेकिन अगर परदान कर्मा कर दिया जाए प्रॉपर पंच कर्मा कर दिया जाए तो आप सोचिए शरीर कितना निरोग हो जाता है और यही कारण है लोग wait करते हैं तीन तीन चार चार महीने लग जाते हैं जी उनकी बारी आते हुए और फिर भी वो हमारे पास आते हैं रुकते हैं और complete पंच कर्मा करके जाते हैं अगर वो diseased है तब भी और बहुत से लोग अपनी health को maintain करना चाते हैं तब भी क्योंकि आईरवेद ये कहता है स्वास्थास्य स्वास्थे रक्षनम आतुरस्य विकार प्रशपनम स्वास्थे व्यक्ति की स्वास्थे की रक्षा करें और रोगी के रोग का निहरन करें डॉक्टर नवदीव शर्मा जित्ते तुसी एस्वेले गाल कर रहे हो वो सड़े सारे नाराई दियो उसने तो किस तरह तो नू एप्रोच कर साकते हैं, जेड़ा थोड़ा एथे सिस्टम बढ़या हुआ है, वो एथे रह भी साकते हैं, तो आपा एवरेज कहिए, किसे नू कोई माईगरेन दी प्रॉबलम है, या थोड़ा क्रिटिकल होड प्रॉबलम है, एवरेज किनिक दिन उननू कि एथे ओ, आपे ट्रीक्मेंट करा सकान, एक कोशन मेरा हैं गा, दूजा एदे नालदा ही कोशन हैं, कि तो आनू किस तरह आप्रोच करन, बिकास ताइम डिफरेंस है, ताइम डिफरेंस दी वजए नाल, मतलब की थवाडी सर्वसेज, साधे नराइ वियर्स लई, टोटल करनाल, मैं हमेशा एक कहलो फकर महसूस करदा हूँ, कि उस कुदरत ने इनी भक्ष किती है, कि आपाँ 24 बाई 7 हा, चोवी केंटे, सतों दिन, साधे यूएस दे वियर्स वस्ते, साधे सारे इंटरनाशनल वियर्स वस्ते, साधे इड़ा नंबर है, जी एज़ा तुसी रू कि तुसी किसे जड़ी बुटी दा भी पुछना ना, सानु कॉल करो, सानु बड़ी खुशी मिलेगी, क्योंकि मकसद है नहीं है, कि तुसी साधे को नहीं को चीलो, मकसद है तुसी आयरवेद नल जुडो, और आयरवेद नल जुड़ंच, आपना किते भी छोटी जी सहायत भी तुड़ी कर सकते हैं, सानु बड़ी खुशी मिलेगी, चितो तिकन सवाल है, साधे को रह के इलाज करांदा, most welcome जी, तुसी उसे नंबर ते कॉल करनी है, कदी भी जदो इंडिया तुसी आओ, साथ को दिन साधे वस्ते भी कड़के आओ, seven days, अगर तुसी healthy हो, अगर त तुसी disease नहीं हो, तुसी सिरफ और सिरफ अपनी health नू promote करना ना है, तुसा नू seven days चाही देने तुड़े, अगर तुसी किसे disease नू ठीक करना ना है, फिर 14 days to 21 days, एदे according तुसी अपना curriculum plan करो, complete जड़ी care है, right from airport, आपा airport तो pick up कर दे हैं, चाहे हो Delhi airport हो, Delhi airport तो ही आपा directly अप जड़े को जान, तो है जड़ूर के जान कि जड़ा समा अपना दिताव है, वो समा साधा एक एक पल जड़ाव है, वो वसूल होया है, आपा समें वेर्थनी को है, थैंक्यू सो मच, डॉक्टर नभीप और दॉक्टर मॉनिका, जैसी स्माइल आपके चहरों पर है, और करके जाते होंगे, और बहुत जल्द आपसे मुलाकात होगी, जस्पंजाबी और जस्टीवी पर, थैंक्यू जी, सास्ट्रिया काल जी